Hi, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. एक अच्छा और रिस्पॉन्सिबल पर्सन बनने के लिए हमें कुछ चीज़ों को ज़रूर फॉलो करना चाहिए। कौन सी हैं वो चीज़ें, इसके बारे में आज बात करूँगी, Must Do These Things के बारे में। तो चलिए स्टार्ट कर। पहली चीज़ है सेव वाटर। हमें अननेसेसरी वाटर को वेस्ट नहीं करना चाहिए। हमें लगता है कि हम पे कर रहे हैं, हमें हर चीज़ ईज़िली मिल रही है तो हम जितना चाहें उतना यूज़ कर सकते हैं, बट ये गलत थिंकिंग है। हमें उतना ही चीज़ों को यूज़ करना चाहिए जितने की हमें रिक्वायरमेंट है। कहते हैं कि जैसे वाटर वेस्ट होता है, जैसे पानी बहता है, उसी तरीके से हमारा पैसा भी बहना स्टार्ट हो जाता है, पैसा भी वैसे ही बर्बाद होने लगता है। तो आप पानी की बचत कीजिए, आप पानी को उतना ही यूज़ कीजिए जितने की आपको रिक्वायरमेंट है। पॉइंट है सेव इलेक्ट्रिसिटी। हमें इलेक्ट्रिसिटी को भी सेव करना चाहिए क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ सबसे ज़्यादा होता है या हर जगह हर तरीके से हर फील्ड में यूज़ किया जाता है, इसलिए इसका कंजप्शन जो है वो हमें कम से कम करना चाहिए। अगर आप कोई इलेक्ट्रिक अप्लायंस का यूज़ कर रहे हैं तो यूज़ करने के बाद आपको उसे अनप्लग कर देना है। जितना हो सके हमें नेचुरल लाइट का यूज़ करना चाहिए और स्टार्टिंग से ही अपने घर में अपने बच्चों को इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर इन दोनों को सेव करने की आदत डालनी चाहिए। थर्ड पॉइंट है अवॉइड प्लास्टिक, क्योंकि प्लास्टिक जो है ये पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय नहीं हो पाता है और प्लास्टिक हमारे एनिमल्स और अर्थ दोनों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। अगर हम प्लास्टिक को अवॉइड करते हैं या इसका यूज़ कम से कम करते हैं तो इससे हम अपने इन्वायरमेंट को अच्छा बना पाएंगे, अपने इन्वायरमेंट को क्लीन बनाने में हम एक अच्छा कंट्रीब्यूट कर पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है थिंक अबाउट एनिमल्स। हमें एनिमल्स के बारे में भी ज़रूर सोचना चाहिए। हर रोज़ हम अपने घर में जो भी खाना बनाते हैं उसमें हमें एक या दो चपाती उनके लिए ज़रूर बनाना चाहिए। इसके अलावा किचन में बहुत से वेजिटेबल्स हैं या उसके छिलके हो गए, उन्हें भी हमें एक जगह पर स्टोर करके रखना चाहिए और जब भी हम बाहर निकलें तो उसे अपने साथ लेकर के जाएं और उसे उन्हें खिलाएं। पॉइंट है कीप क्लीन योर इन्वायरमेंट। अपने इन्वायरमेंट को क्लीन रखिए। हम अपने घर को क्लीन रखते हैं बट हम अपने घर के बाहर अगर गंदगी है तो वो हम छोड़ देते हैं। हमें लगता है ये काम स्वीपर का है, वही करेगा। अगर स्वीपर ने कर दिया तो कोई बात नहीं, बट अगर स्वीपर ने नहीं किया तो वो काम हमें खुद भी कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर बाहर गंदा होगा या हमारे आसपास गंदगी होगी तो इससे एक तो हमें पॉजिटिव वाइब्स नहीं मिलती हैं और दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ पर बीमारी होगी और देखने में भी वो बहुत ही ज़्यादा ऑड लगेगा। पॉइंट ये है कि हेल्प अदर्स। आपके यहाँ जो काम करने वाली हैं, जो मेड हैं या जो हेल्पर्स हैं या फिर आपके आसपास जो भी नीडी पर्सन है, अगर आप उनकी हेल्प कर सकते हैं तो ज़रूर करिए। मनी वाइज या किसी भी तरीके से अगर आप उनकी हेल्प कर सकते हैं तो आपको करना चाहिए।
हम हमेशा अपने ही बारे में नहीं बल्कि दूसरों के बारे में भी सोचना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है कि हमें उनके साथ अच्छे से बिहेव करना चाहिए। पॉइंट ये है कि जो रोड सेलर होते हैं, जो रोड के किनारे जो सेलर होते हैं, जो कुछ बेचते हैं, उनसे हमें सामान ज़रूर ख़रीदना चाहिए। हम बड़े बड़े मॉल्स में जाते हैं, शॉपिंग मॉल में जाते हैं और इतनी महंगी चीज़ें ख़रीद कर ले आते हैं, वहाँ पर हम कोई बार्गिंग नहीं करते हैं। बट अगर हमें रोड पर कोई चीज़ मिलती है तो हम वहाँ पर बहुत ज़्यादा बार्गिंग करने लगते हैं। सब्जी वाला हो गया या फिर कोई भी ठेले वाला हो गया, उसके साथ हम बार्गिंग करने में लग जाते हैं और वहाँ पर हम थोड़े पैसे बचा करके बहुत प्राउड फील करते हैं कि हमने इतने पैसे बचा लिए। इस तरीके की हरकत आपको नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट थिंग ये है कि आपके घर में जो भी चीज़ें हैं, जो ऐसी चीज़ें हैं जो आपके काम की नहीं हैं, जिसका आपको यूज़ नहीं है, ऐसी चीज़ों को आपको बाहर निकालना चाहिए और ऐसी चीज़ों को आपको किसी नीडी पर्सन को दे देना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ आपके यूज़ में नहीं है वो रखे रखे ख़राब ही हो जाएगी। इससे बेटर है कि वो आप दूसरों को दे दें और वो उसके काम आ जाए। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो सबको पता होती हैं, बट लोग इसको फॉलो नहीं करते हैं या नहीं करना चाहते हैं। इस सारी चीज़ों पर लोगों का ध्यान नहीं जाता है या फिर उन्हें लगता है कि कौन करे, बट ये सब करने में ज़्यादा हमें एफ़र्ट नहीं डालना होता, बस थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। बट हमारे थोड़ा सा ध्यान रखने से दूसरों की बहुत हेल्प हो सकन बने। मिलती हूँ अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.